Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग देखेंगे चैप्टर सेकेंड, ये हमारा Plants Around Us. और इसके पहले के जो चैप्टर्स हैं उसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो आइए हम लोग पढ़ते हैं और समझ लेते हैं क्या कहा गया है प्लांट्स के बारे में। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट लाइन कहता है we have learned about different parts of a plant in class two. Class two में हम लोगों ने प्लांट्स के जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हैं उसके बारे में हम लोगों ने पढ़ाई कर लिया है। Let us recall what we have already learned. चलिए हम लोग देखते हैं कि क्या हम लोग क्लास टू में पढ़ लिए थे। तो यहाँ पे एक प्लांट दिखाया गया है, आप देख सकते हैं, और यहाँ पे ब्लैंक्स दिए हुए हैं, ओके। और ये सारे ब्लैंक्स को हमको फिल करने हैं। यहाँ पे एक हेल्प बॉक्स दिया हुआ है, तो हेल्प बॉक्स के मदद से हमको यहाँ पे फिल करने हैं। तो आप देखिए यहाँ पे फर्स्ट में हम लोग क्या फिल करेंगे ना, फर्स्ट में हम लोग फिल करेंगे लीफ। ये लीफ को दिखाया गया है, तो आप यहाँ पे लीफ को फिल कर दीजिए, ओके। और दूसरा आप देख सकते हैं ये क्या दिखाया गया है, फ्रूट। तो आप यहाँ पे फ्रूट को चेक कीजिए कहाँ पे है, ये देखिए सबसे लास्ट में है। तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे ना, फ्रूट लिखने वाले हैं, ओके। बहुत ही सिंपल है। और चलिए आगे देखिए, ये हमारा क्या है, ये हमारा दिखाया गया है ब्रांच। तो हम यहाँ पे ब्रांच को चूज करते हैं, ये देखिए ब्रांच, तो हम यहाँ पे ब्रांच लिखेंगे, branch B R A N C H, ये हमारा ब्रांच हो गया। और आगे चलिए हम आगे देखेंगे, अगला जो है हमारा ये फ्लावर को दिखाया गया है। तो आप देखिए फ्लावर कहाँ पे, ये, तो आप यहाँ पे फ्लावर पुट कर लीजिए, ये देखिए फ्लावर हमने यहाँ पे नोट कर लिया। और आगे चलिए हमारे पास ये जो है ये क्या है, ये हमारा बर्ड है, ठीक है। तो हम बर्ड को यहाँ पे फिल करेंगे, बी यू डी, ये हमारा बर्ड हो जाएगा। और ये हमारा क्या है ना, स्टेम, तो ये स्टेम है, आप स्टेम यहाँ नोट कीजिए, स्टेम नोट कर लीजिए। और लास्ट में आप देख रहे हैं ना क्या रूट है, तो आप रूट्स को यहाँ पे लास्ट में फिल कर लीजिए। तो बहुत ही सिंपल वे में हमने यहाँ पे क्या कर लिया, नेमिंग कर लिया प्लांट्स का। तो चलिए अब थोड़ा सा हम लोग आगे बात करेंगे, और भी चीज़ें हैं जो आगे, तो देखिए ये हम कर लेते हैं। नेक्स्ट चलिए यहाँ पे कहता है we now talk more about plants and their different types. तो आइए हम प्लांट्स के बारे में बात करते हैं थोड़ा और अधिक। तो यहाँ पे हमारे पास टॉपिक आ गया parts of a plant. Plant के क्या-क्या पार्ट्स होंगे ये हम देखेंगे। तो different parts of plants perform different functions. ये जो अलग-अलग पार्ट्स हैं प्लांट के वो अलग-अलग फंक्शन को परफॉर्म करते हैं। तो आप देखिए प-, फंक्शन बहुत तरह के होते हैं प्लांट्स में, तो वो अलग-अलग फंक्शन अलग-अलग पार्ट्स कर रहे होते हैं, ये हमने यहाँ पे देख लिया है।
कहता है let us learn more, let us learn about the functions of the, of the main parts of a plant. Plant के जो मेन पार्ट्स हैं उसके क्या-क्या फंक्शन होंगे ये हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो ये आप ज़रूर से लर्न कर लीजिएगा। ये देखिए यहाँ पे दिखाया गया है और क्या-क्या फंक्शंस है वो भी हम यहाँ पे देखेंगे। पहला हमारे पास है रूट, और रूट का क्या फंक्शन है तो एकदम कहा गया है it fixes the plant in the soil. ये प्लांट को ना फिक्स करता है कहाँ पे, मिट्टी में। और दूसरा आप देखिए अगला जो फंक्शन हमारे पास है वो किसका है, तो स्टेम का। स्टेम का क्या फंक्शन है, it carries all the other parts of the shoot. ये जो प्लांट है इसके अलग-अलग जो पार्ट्स हैं, शूट सिस्टम। शूट सिस्टम आप किसको कहते हैं, जो ग्राउंड के अबव ग्रो करता है वो हमारा क्या कहलाता है, शूट सिस्टम। तो जो प्लांट का शूट सिस्टम यानी शूट है उसको वो कैरी करता है। तो ये आपका हो गया स्टेम। स्टेम में जितने भी, अ, ब्रांचेज होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, फ्लावर्स होते हैं, वो सबको वो कैरी किए हुए रहता है, है ना, सबको कैरी किए हुए रहता है कौन, स्टेम। और अगला देखिए हमारे पास है लीफ। तो लीफ का क्या फंक्शन है, it makes food for the plant. Plant के लिए ये भोजन बनाने का काम करता है। तो ये जो लीफ है ये क्या काम कर रहा है, प्लांट के लिए फूड प्रिपेयर कर रहा है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया, इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं ना, आ, हम फूड फैक्ट्री भी कह सकते हैं। ये जो लीफ है, लीफ को हम लोग क्या कह सकते हैं, फूड फैक्ट्री कह सकते हैं। और जो अगला है ये है फ्लावर। तो फ्लावर का क्या फंक्शन होगा, it grows into a fruit. ये जो है ना फ्रूट के रूप में डेवलप हो जाता है। जो फ्लावर होता है वो किसमें डेवलप हो जाता है, फ्रूट के रूप में डेवलप हो जाता है। और अगला हमारे पास यहाँ पे फ्रूट। तो फ्रूट का क्या काम है, इट स्टोर्स सीड्स। ये जो सीड्स हैं वो स्टोर करके रखते हैं। सीड्स को स्टोर करने का काम कौन करता है, फ्रूट्स करते हैं। तो यहाँ पे ये हमने देख लिया जितने पार्ट्स थे प्लांट के और अलग-अलग पार्ट्स के हमने यहाँ पे फंक्शंस को भी नोटिस कर लिया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था, आप इसको ज़रूर से ज़रूर लर्न कर लेंगे। चलिए यहाँ पे हम डू you know की बात करते हैं। कहता है the green substance present in leaves. Leaves में जो ग्रीन सब्सटेंस प्रेजेंट होता है आ, उसके बारे में कहा गया है इज कॉल्ड क्लोरोफिल। वो क्या कहलाता है, क्लोरोफिल कहलाता है। It helps the plant to prepare its food. और ये क्या हेल्प करता है प्लांट को, तो फूड प्रिपेयर करने में हेल्प करता है। तो ये भी इम्पोर्टेंट हुआ। ये जो क्लोरोफिल है ये कहाँ पे पाया जाता है, लीव्स में पाया जाता है। और इसका कलर कैसा होता है, तो ग्रीन कलर का होता है। और ये क्या हेल्प करता है, तो प्लांट को फूड प्रिपेयर करने में हेल्प करता है। तो ये था हमारा डू you know. अब आइए हम बात करेंगे यहाँ पे क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स। तो प्लांट्स को हम कैसे क्लासीफाई करेंगे ये हम लोग जान लें।
कहता है plants have been classified into different categories. अलग अलग कैटेगरीज में प्लांट को हम क्लासीफाई करेंगे। We now talk about these different categories in some details. आइए कुछ डिटेल्स में हम लोग जान लेते हैं। तो पहला जो कैटेगरी है वो है ट्रीज। तो आप सभी को पता है कि ट्रीज जो होते हैं वो बिग प्लांट होते हैं, इसका साइज बहुत बड़ा होता है। आप देखिए यहाँ पे जितने भी देख रहे हैं प्लांट सब बड़े-बड़े होते हैं और इसलिए इसको हम लोग ट्रीज कहते हैं। पहला फिगर में मैंगो ट्रीज देख रहे हैं हम लोग, दूसरा में हम लोग क्या है मैंगो फ्रूट देख रहे हैं, कोकोनट ट्रीज है, ओके, फिर कोकोनट फ्रूट है। तो यहाँ पे आइए हम थोड़ा सा ट्रीज को थोड़ा पढ़ लेते हैं। तो देखिए कहता है big plants are called trees. ये जो बहुत बड़े प्लांट्स होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, ट्रीज कहते हैं। देयर स्टेम इज वुडी, इसके स्टेम वुडी होते हैं यानी हार्ड होते हैं, बहुत मजबूत होते हैं, and strong. It is called the trunk, और ये क्या कहलाता है, ट्रंक कहलाता है। We see many branches of a tree coming out from the trunk. ये जो ट्रंक है इससे बहुत सारे ब्रांचेज निकल रहे होते हैं और चारों तरफ फैल जाते हैं। हम लोग देखते हैं कि इस पेड़ का साइज कितना बड़ा हो जाता है। देयर आर लीव्स, उससे उससे लीव्स जुड़े होते हैं, flowers and fruits on the branches. और जितने भी फ्लावर्स हैं, लीव्स हैं, ओके, फ्रूट्स हैं, ये सब किससे जुड़े हुए होते हैं, ब्रांचेज से जुड़े हुए होते हैं। और ये ब्रांच किससे जुड़ा हुआ होता है, तो ब्रांच आपका ट्रंक से निकल रहा होता है, चारों तरफ फैला हुआ होता है। तो ये हमने देखा कि जो ट्रीज है वो बहुत बड़े होते हैं और उसके जो स्टेम होते हैं वो बहुत स्ट्रांग होते हैं, वुडी होते हैं, हार्ड होते हैं। ये हमारा हो गया पहचान, हम बड़े ही आसानी से पहचान सकते हैं कि कौन से हमारे ट्रीज हैं। आइए आगे बात करते हैं। Trees give shade to humans and animals, यानी यहाँ पे जो ट्रीज होते हैं ना ये हम लोग को छाया देते हैं, है ना। धूप में बहुत हम लोग जब धूप हम लोग को जब बहुत ज़्यादा लग रहा होता है उस कंडीशन में हम क्या करते हैं ना, पेड़ के नीचे चले जाते हैं ताकि हमको छाया मिले। तो trees give shade to humans and animals, बहुत सारे एनिमल्स और ह्यूमंस जा कर के वहाँ पे छाया लेते हैं धूप के समय में। आ, आगे देखिए, the roots of a tree are very deep. ये जो रूट्स होते हैं किसके, ट्रीज के, वो बहुत डीप होते हैं। बहुत डीप कहने का मतलब बहुत अंदर तक, बहुत गहराई तक चले जाते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि रूट्स भी बहुत नीचे तक जाया करता है, किसमें, ट्रीज में। They can therefore absorb water from deeper parts of the soil, और इसलिए ये जो है ना वाटर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, कहाँ से, deeper parts of the soil. Soil में बहुत नीचे से ये आ, वाटर को एब्जॉर्ब कर सकते हैं। आप देखते हैं ना ट्रीज एक बार जब ट्री ग्रो कर जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, तो फिर उसका लाइफ बहुत दिन तक हो जाता है, यानी कि उसको उसका जो रूट्स होता है बहुत नीचे तक चला जाता है और इस वजह से वो वाटर को बहुत ही आसानी से अंदर से खींच लेता है, इसलिए उसका लाइफ बहुत ज़्यादा दिन तक हो जाता है। ओके, ये तो था हमारा ट्रीज़ के बारे में। अब आइए थोड़ा सा हम यहाँ पे देख रहे हैं पिक्चर, तो पिक्चर की तो बात हम कर ही लिए। और यहाँ लास्ट पैराग्राफ क्या कहता है, कहता है banyan, peepal, neem, mango and coconut are some of the trees we see around us. ये सब कुछ ऐसे ट्रीज हैं जो हम लोग अपने चारों तरफ देखते हैं। बनियान हो गए, पीपल हो गए, नीम हो गए, मैंगो हो गए, कोकोनट हो गए। ओके, तो ये बिल्कुल सिंपल था। Trees live for several years. देखिए ट्रीज जो है ना बहुत दिनों तक जीवित रहते हैं। Sometimes even hundreds of year. कुछ कुछ ऐसे भी ट्रीज हैं जो सालों साल जीवित रहते हैं, उसका लाइफ बहुत लंबा हुआ करता है। चलिए अब हमारे पास दूसरा जो यहाँ पे कैटेगरी है वो क्या है, श्रब्स। तो इसके बारे में देखेंगे। तो ये प्लांट से छोटे होते हैं, इसका साइज थोड़ा प्लांट के रिस्पेक्ट में छोटा हुआ करता है। We often see many plants that have a woody stem. इसका स्टेम तो वुडी होगा, but are not as strong and big as trees. लेकिन इस, ये इतने बड़े नहीं होते हैं जितने बड़े हमारे ट्रीज हुआ करते हैं। ट्रीज का साइज बहुत बड़ा हुआ करता है, लेकिन उससे छोटे साइज के भी कुछ प्लांट्स हम देखते हैं। ओके, और उसका भी स्टेम जो होता है वुडी होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, लेकिन उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता है। These plants look like bushes with many branches. इसमें बहुत सारे ब्रांचेज होते हैं, इसलिए झाड़ी के जैसा हमको देखने में लगते हैं। Such plants are called shrubs, और इसलिए हम लोग इसको क्या कहते हैं, श्रब्स कहते हैं। Shrubs have smaller stems. Okay, इसके स्टेम्स थोड़ा छोटे होंगे। Branching off near the grounds, और जो ब्रांचेज निकलते हैं वो ग्राउंड्स के थोड़े ऊपर से ही निकलने शुरू हो जाते हैं। ये इसमें डिफरेंस हुआ करता है। आगे देखिए कहता है shrubs are plants with multiple stems, बहुत सारे स्टेम्स होंगे इसमें। They can grow more than six metres, और ये सिक्स मीटर्स तक का हाइट हो सकता है, उससे भी बड़ा हाइट इसका हो सकता है। तो ये था हमारे श्रब्स। आप कुछ एग्जाम्पल्स को देखिए, यहाँ पे है रोज़, उसके बाद है बुगनवेलिया, फिर कॉटन, चाइना रोज़ एंड आगे है mehndi are some of the shrubs we see around us. ये सारे श्रब्स के एग्जाम्पल्स हैं, तो आप बड़े आसानी से इसको लर्न कर लेंगे। और अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो बड़े आसानी से आप एग्जाम्पल्स दे सकते हैं श्रब्स के। Shrubs live for a few years only, कुछ वर्षों तक ही जीवित रहते हैं, इसका सालों साल नहीं हुआ करता है, फ्यू ईयर्स लिखा हुआ है, ठीक है। आइए यहाँ पे एग्जाम्पल्स आप देखिए। तो फर्स्ट एग्जाम्पल आप क्या देख रहे हैं, रोज, दूसरा क्या है बुगनवेलिया, और तीसरा क्या है कॉटन। तो ये हमारे क्या हो गया ना, श्रब्स के एग्जाम्पल्स हो गए। आइए अगला जो हमारे पास है ये है हर्ब्स। तो हर्ब्स हम किसको कहेंगे, many plants have thin stems Which are green in colour. कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिसका स्टेम ना बहुत पतला होता है, ग्रीन कलर का होता है, एंड आर नॉट वुडी, और इसके स्टेम वुडी नहीं होते हैं। वुडी नहीं होते हैं मतलब लकड़ी नहीं मिल सकता है इसके आ, स्टेम से, ओके, और उतने स्ट्रॉन्ग नहीं होंगे। Such plants are called herbs, और इसको हम लोग हर्ब्स कहते हैं। और आगे देखिए अगला पैराग्राफ हम लोग देखते हैं, कहता है herbs are generally small in size, जो हर्ब्स होते हैं उसका साइज छोटा हुआ करता है। They are grown in a particular season, और एक किसी खास सीजन में, किसी खास मौसम में ही ग्रो करते हैं। They live only for one और two seasons and produce their flowers, fruits and seeds in this time only. वो कुछ शॉर्ट पीरियड में ही ग्रो करते हैं और उसका लाइफ बहुत शॉर्ट हुआ करता है। किसी एक सीजन में, एक सीजन या दो सीजन के लिए वो जीवित रहते हैं और उसी दौरान वो फ्लावर्स, फ्रूट्स, है ना, और सीड्स को डेवलप करते हैं अपने में। ये आपको ध्यान रखना है। आफ्टर वन और टू सीजन्स दे डाई, एक या दो सीजन के बाद उसका क्या होता है ना, अंत हो जाता है। जैसे आप एग्जांपल लीजिए टोमेटो, तो टोमेटो का प्लांट आपका बहुत दिन तक जीवित नहीं रहेगा, एक मौसम तक रहेगा। फिर यहाँ पे आता है मिंट, ओके, और फिर आपका है लेडी फिंगर। तो ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हुए हर्ब्स के जिसको हम लोग यहाँ पे लर्न कर सकते हैं। और भी एग्जाम्पल्स हैं जैसे वीट हो गए, राइस हो गए, sunflower, tomato, mint, lady finger are some of the herbs that we see around us. तो ये हमारे यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो गए, हमने इसको देख लिया। तो चलिए हम लोग मूव करते हैं। अब हमारा जो अगला टाइप है वो हमारे पास है, ये है क्लाइंबर्स, ठीक है, क्लाइंबर्स। तो क्लाइंबर्स आपका नाम से ही पता चल रहा है कि क्लाइंब करेंगे। तो आइए हम पढ़ेंगे। Some plants have very weak and thin stem, कुछ कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिसके स्टेम बहुत पतले होते हैं, बहुत वीक होते हैं। They can't stand and grow straight on their own, ये अपने आप में स्टैंड नहीं कर सकते, यानी सीधे नहीं रह सकते और सीधे ग्रो भी नहीं कर सकते। They need support to climb up, और इसको क्लाइंब करने के लिए सपोर्ट चाहिए, ऊपर जाने के लिए सपोर्ट चाहिए। Such plants are called climbers, और इस तरह के जो प्लांट्स हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं ना, क्लाइंबर्स कहते हैं। एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, यहाँ पे दिखाया गया है पी प्लांट, है ना, ग्रेप वाइन, और यह है मनी प्लांट। तो हम लोग एग्जाम्पल देख करके बड़े आसानी से समझ रहे हैं। और भी एग्जाम्पल्स हैं जैसे पी हो गई, ग्रेप्स, है ना, money plants are some of the climbers that we see around us. तो ये बिल्कुल सिंपल था। इसमें क्या है ना, इसके स्टेम बहुत ही कमज़ोर होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, और पतले होते हैं, इसलिए इसको सपोर्ट की आवश्यकता होती है, और सपोर्ट की आवश्यकता होती है तो ये क्लाइंब करते हैं, क्लाइंब करने के लिए इसको सपोर्ट चाहिए।
ओके, अगला है क्रीपर। तो क्रीपर भी इजी है, है ना, ये भी आसान ही है। आप देखिए कहता है some plants creep on the ground, ground में क्रीप करते हैं, ग्राउंड में चारों तरफ फैल जाते हैं। And spread their branches on the ground itself, चारों तरफ फैल जाते हैं ग्राउंड में। They also have thin and weak stem, इसका भी स्टेम वीक होता है और पतला होता है और इसको हम लोग क्रीपर कहते हैं। अब यहाँ पे एग्जाम्पल हमारे पास है और ये है पंपकिन, है ना, स्ट्रॉबेरी और क्या है, ग्रास। अब देखिए इसके अलावे भी एग्जाम्पल्स हैं, जैसे वाटरमेलन हो गए, है ना, यहाँ पंपकिन तो दिखाया गया ऑलरेडी, और ककम्बर हो गया, स्ट्रॉबेरी तो दिखाया गया है, ओके, और बीटर गार्ड हो गया, musk melon and grass, grass भी दिखाया गया। Are some of the creepers, ये सारे क्या है ना क्रीपर्स के एग्जाम्पल्स हैं। तो बिल्कुल इजी था, हम लोग ने यहाँ पे कर लिया है। अब यहाँ पे आता है कीवर्ड्स। तो कीवर्ड्स में पहला क्या है, एब्जॉर्ब। एब्जॉर्ब का मतलब होता है सक और टेक इन, यानी कि अवशोषित कर लेना, खींच लेना। जैसे पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है कौन, रूट्स। किसके रूट्स, प्लांट्स के रूट्स। और दूसरा है क्रीप। क्रीप मतलब हो गया क्या, ग्रो और spread in such a way as to cover, चारों तरफ कवर कर लेना, चारों तरफ फैल जाना। फिर है पार्टिकुलर, स्पेसिफिक, किसी एक खास सीजन की बात हो रही है। और सेवरल मतलब हो गया मेनी, बहुत सारे। तो ये हम लोग कीवर्ड्स लर्न कर लेंगे। और यहाँ पे आता है हमारे पास समथिंग टू नो, तो ये हमने कर लिया है और इसका वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या तो फिर आप प्ले लिस्ट में चले जाइए, है ना, प्ले लिस्ट से अभी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा।